आप सभी का स्वागत है Ravizone farming leader में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे सभी बुजुर्ग और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज हम आए हैं Hari Bal farm, मुरादग्राम पुरपुरसी, मुरादनगर। आप देख रहे हैं पुरपुरसी, ये ज़्यादातर जो है कुर्सी के नाम से मशहूर है। यहाँ ये फार्म स्थित है। आप देखेंगे इस फार्म में क्या-क्या चीज़ें हैं और क्या-क्या एक्टिविटी हैं, तो चलिए देखते हैं। भुला दे डर, भुला दे डर, कुछ अलग कर, कुछ अलग कर। किसान साथियों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे Ravizone farming leader में। सामने से जो मेरे दर्शक भाई हमें और आपको देख रहे हैं कैमरे की नज़र से, एक बार उन्हें अपना और अपने इस फार्म का परिचय दें।
रवि भाई नमस्कार, और मैं आप लोग का भी बहुत बहुत स्वागत करता हूँ ग्राम कुर्सी में, मुरादनगर। ये ज़िले गाज़ियाबाद में मुरादनगर ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के पास लगा हुआ हमारा गांव है और हार्डली दो किलोमीटर।
जी।
और ये सौ बीघे की हमारी लैंड है और इसमें से दस बीघे में हमने ये अपना जो है टूरिज्म के लिए, एग्रो टूरिज्म के लिए डेवलप किया है।
जी। ये सेटअप बनाया हुआ है।
ये पूरा सेटअप बनाया हुआ है।
ये तो ये जो आपने सेटअप बनाया है, इसका जो नाम है वो आपने क्या रखा हुआ है?
हाँ, ये बड़ी दिलचस्प बात है। मैंने अपने फादर से ही बात करी थी कि मैंने कहा क्या नाम रखना चाहिए, तो फादर ने कहा भाई बाबा दादी के नाम पे रखो, क्योंकि आज से 82 में हमारे ग्रैंडफादर ने ही ये बाग लगाया था, करीबन आठ एकड़ में था, चालीस बीघे में।
जी। हम्म, जी।
अब जो पेड़ बचे हैं तो उसकी वजह से उन्होंने नाम रखवाया हरिबल। तो हाँ जी, हमारे ग्रैंडफादर का नाम था चौधरी हरिराम सिंह त्यागी और दादी का नाम था बलवीरी देवी, तो उनसे हरी लेके, हाँ जी
अच्छा, हरिबल। अच्छा, तो दोनों उधर से उनका ये हरिबल।
करेक्ट, तो Hari Bal Farms इस तरीके से इसका नाम रखा गया।
तो सर, ये Organic Farming और आपका एग्रो टूरिज्म, ये सब दिमाग में कहाँ से आया और एकदम से ये आपने इस तरीके से ये सेटअप कर दिया? ये तो ठीक है, खेती हो रही है, गन्ना, गेहूं, ईख, धान सब उगा रहे हैं, एकदम से नया आइडिया कहाँ से आया?
रवि भाई, ये बड़ी दिलचस्प बात है। सत्ताईस साल जॉब करा टॉप मल्टीनेशनल्स में, साबुन भी बनाई, बियर भी बनाई, टॉफ़ी चिंगम भी बनाई और दुनिया घूम ली।
जी। हम्म। हम्म।
दुनिया घूमने के बाद आ, ऐसा लगा कि यार कहीं ना कहीं अपनी रूट से अपने को जुड़ना पड़ेगा, और अपनी रूट से जुड़ने के लिए मुझे इससे अच्छा जरिया नहीं लगा।
हम्म।
आ, लोकेशन मुझे बहुत अच्छी लगी, एनसीआर में हम लोग बैठे हुए हैं, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री हमारे पास में है, और ग्रैंडफादर हमारे बड़े प्रोग्रेसिव थे, उनसे हमने एक प्रेरणा ली कि भाई उन्होंने उस समय बाग लगा गए और हम लोग के लिए छोड़ के गए, आज जिस पेड़ के नीचे हम बैठे हैं तो उन्हीं की देन है।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
तो मन में हमारे आया कि यार हम भी कुछ ऐसा करके जाएं अपनी कम्युनिटी के लिए, गांव के लिए, बच्चों के लिए, कि लोग याद करें, वो भी इस तरह छाया में बैठे।
हाँ, वो भी देखें एकदम से जो है सब कुछ नेचर के करीब रहें, ग्रीनरी में रहें।
तो वहाँ करेक्ट करेक्ट राइट। तो ये देख के ही हमें हुआ और पेरेंट्स से हमने डिस्कस किया, वाइफ का बड़ा इसमें योगदान था, पीछे बैकिंग, उसने हाँ कहा और बस यहाँ हमारा मोटिवेशन हो गया और हमने बस ये कार्यक्रम शुरू कर दिया।
तो अब जो है हम यहाँ पे क्या क्या कर रहे हैं?
देखिए, ट्रेडिशनल खेती करने वाले तो हमारे बहुत लोग हैं यहाँ, कर ही रहे थे लोग, गेहूँ गन्ना मेन बेल्ट है वही होता है, बट हमें लगा कुछ डिफरेंट करना चाहिए और ऑर्गेनिक का जितना बढ़ रहा है चलन, लोगों को इतनी बीमारियां हो रही हैं, दवाइयाँ चल रही हैं, तो जहाँ मैं रह रहा हूँ नोएडा में, वहाँ पे लोगों की बहुत इच्छा थी कि आप ऑर्गेनिक खेती करें। तो मैं आपको बताऊं कि जितनी भी प्रोडक्ट यहाँ पे हमारे ग्रो हो रहे हैं वो सब हैंड टू हैंड वहाँ चले जाते हैं। तो लोगों को स्वास्थ्य लाभ हो रहा है, अच्छी चीज़ें मिल रही हैं और एक ट्रस्ट लोगों का बन गया है यहाँ पे।
तो सर जैसे आप फल, सब्जी, अनाज, दालें सारी चीजें ऑर्गेनिक पैदा कर रहे हैं, तो एग्रो टूरिज्म के लिए आपका और क्या प्लान है और आप इसमें क्या क्या ऐड करते जा रहे हैं?
जी सर, इसमें जहाँ मैं रह रहा हूँ वहाँ बच्चों से इंटरेक्शन होता रहता है मेरा नोएडा में, एनसीआर में।
जी।
जो मुझे लगा आजकल के बच्चों को यही नहीं मालूम कि जो टोमेटो सॉस खा रहा है वो एक्चुअल में बन कैसे रही है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो मुझे बड़ा सरप्राइजिंग था, आटा कैसे बन रहा है।
बिल्कुल।
तो वो चीज़ें मेरे मन में आई कि क्यों ना मैं एक ऐसी चीज़ डेवलप करूं कि जैसे हमने बियर में करते हैं ग्रेन टू ग्लास, कि कैसे बारले खेत में उगती है और कैसे वो बियर पी रहे हैं फाइनल प्रोडक्ट।
हम्म। हम्म।
तो वो चीज़ें मेरा प्लान था कि बच्चों की अवेयरनेस के लिए हम लोग यहाँ पे एक छोटा सा प्रोजेक्ट बनाएं और उनको दिखाएं, उनकी नॉलेज बढ़ाएं कि भाई टमाटर कहाँ से ग्रो कर रहा है और कैसे वो सॉस खा रहा है
या मतलब गेहूं कैसे पैदा हुआ और उसका आटा कैसे बना, इसकी रोटियां बनी।
और कैसे वो आटा खा रहा है। बिल्कुल बिल्कुल। तो वो एक अवेयरनेस देने के लिए बच्चों को, क्योंकि बहुत कुछ चीज़ें आजकल स्कूलों में चल रही हैं एक्टिविटी, बट उनको अपनी बेसिक चीज़ नहीं मालूम है कि वो कहाँ से खा रहा है।
हम्म।
तो वो एक हमारा प्लान है कि उनको अवेयर करने के लिए हम यहाँ पे छोटे छोटे प्रोजेक्ट लाएं, उनको विजिट कराएं, Organic Farming क्या होती है वो दिखाएं, नेचुरल गोवाज क्या होते हैं वो बताएं। तो उस टाइप की चीज़ें हमारा फ्यूचर प्लान है। तो साइड में हॉर्स राइडिंग है यहाँ पे, वो हम वो हम प्लान कर रहे हैं।
अच्छा, हॉर्स राइड जी।
देसी खाना यहाँ का जो है, यहीं की ग्रो की हुई सब्जियां हम लोग उनको बन के खिलाएं। तो उस टाइप की हमारे प्रोजेक्ट हैं बच्चों की अवेयरनेस के लिए। इवन बड़े बड़े लोगों को नहीं मालूम है कि जो है लौकी कहाँ लगती है, तो <laughs> या बेल पे लगती है।
हम्म, हाँ, मतलब के पेड़ के ऊपर लगती है, बेल पे लगती है या जमीन के अंदर है।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट। आलू इतना यूज होता है लेकिन आलू के बारे में बच्चों को नहीं मालूम है कि आलू ग्रो कैसे होता है, कहाँ लगता है, जमीन में लगता है कि पेड़ पे लगता है।
हाँ हाँ, ये सारी चीजें हैं।
तो वो अवेयरनेस देने के लिए हमारा प्लान है।
तो सर जैसा कि एग्रो टूरिज्म आज एक बहुत ही अच्छा नाम उभर के आया है फार्मर के लिए भी और जो शहर में रहने वाले लोग हैं।
जी।
तो यहाँ पे आपने कौन-कौन से प्रोग्राम किए हैं और कौन-कौन सी एक्टिविटी है यहाँ पे?
मैं त्यागी, यहाँ पे पिछले एक साल में हमने आठ दस फंक्शन किए हैं और उसमें जो बहुत अच्छा प्रोग्राम था थर्टी फर्स्ट दिसंबर को हमने एनसीआर से पाँच छः फैमिली बुलाई यहाँ पे, पूरा डिनर पार्टी ब्रेकफास्ट, और यहीं पे हमको स्टे करवाया।
जी। जी।
ऊपर जो रूम है, दो तीन कॉटेज हैं इधर और एक कॉटेज वो है, तो यहीं पे पूरा अरेंजमेंट था।
अच्छा।
और फॉग बहुत था उस दिन, लेकिन यहाँ हॉल के अंदर ही हमने खाने वाने का अरेंजमेंट किया।
अच्छा, हाँ, ये पूरा हॉल है अपना।
पूरा हॉल है, तीन सौ लोग की गैदरिंग यहाँ हो सकती है अंदर।
हम्म। अच्छा।
सो यहाँ पे हमने पूरी किटी पार्टी भी यहाँ पे ऑर्गेनाइज़ की थी आ, दो महीने पहले। लेडीज़ का फंक्शन था पूरा।
और इधर साइड में ये
ये स्विमिंग पूल हमने बनाया है छोटा सा, तो इसमें आ, समर्स में बच्चे और फैमिलीज़ एंजॉय करते हैं।
जी।
तो अभी इस विंटर्स में तो अभी हमने बंदी कर रखा है, अदरवाइज़ ये बहुत नीट एंड क्लीन पूरा हाइजीनिक रहता है। और किटी पार्टीज़ हैं, छोटे छोटे फंक्शन रिंग सेरेमनी है, तो वो हमने यहाँ पे ओपन में भी किए हैं, स्टेज के पास भी किए हैं।
जी।
कुछ हमने कॉर्पोरेट मीटिंग भी यहाँ पे करी लास्ट ईयर।
अच्छा, अभी आपने एक बात कही कि स्टेज, तो ये जो स्टेज आपने बनाई है ये किस पर्पज से है?
हाँ जी, इसमें ऐसा है सर कि इसमें हमने जैसे दो तीन गोष्ठियाँ की थी, तो उन गोष्ठियों में यहाँ पे स्टेज बना दिया, लोग बैठ गए, जो वक्ता हैं आपके स्पीकर हैं उनको यहाँ बैठा दिया।
अच्छा। जी।
रिंग सेरेमनी भी हमने यहाँ कर ली, और कॉर्पोरेट की मीटिंग्स हैं, उनकी एक्टिविटीज़ हैं, गेम्स हैं उनके, जो अपने मैनेजमेंट गेम है वो यहाँ बैठ के वो मैनेजमेंट गेम भी खिलाते हैं, टीम बिल्डिंग की एक्टिविटीज़ यहाँ पे करते हैं लोग।
अच्छा। बिल्कुल।
सो ये तो बहुत यूज़फुल है यहाँ पे ये एरिया।
अच्छा, ये वाला जो एरिया है।
हाँ, यहाँ पे पूरा मैनेजमेंट एक्टिविटी, टीम बिल्डिंग का सबसे बड़ा जो काम है वो यहाँ पे होता है, इस जगह पे। और कम से कम यहाँ पे एट ए टाइम हम लोग 20 से 25 लोग का बैच यहाँ पे लेते हैं, और 20-25 लोग के बैच में ही हम लोग यहाँ पे टीम बिल्डिंग एक्टिविटी करते हैं।
अच्छा, 20-25 लोग आराम से बैठ के आप
आराम से 20-25 लोग का ग्रुप बनता है यहाँ पे, और जो इंस्ट्रक्टर है यहीं से बैठ के अपना गेम ऑर्गेनाइज कराते हैं।
जी।
तो ये तो बहुत यूज़फुल जगह है।
अभी जैसे कि हम देख रहे हैं पूरा सेटअप है, हर चीज़ एकदम नीट एंड क्लीन, हर तरफ हरियाली है, पेड़ पौधे फूल सब चारों तरफ दिखाई दे रहे हैं।
जी।
तो इसके बारे में जो है आप जो सिटी के लोग हैं उन्हें क्या संदेश देना चाहेंगे? और आज जो अभी कोविड से हम उभर कर ऊपर आए हैं तो उसके लिए क्या कहना चाहेंगे आप?
जी, देखिए, ये एनवायरनमेंट आपको पैसे देके भी एनसीआर में नहीं मिलेगा।
जी।
और आज की हमारी डिमांड है, जिस तरीके से दिल्ली बंद हो रही है, बैन लग रहे हैं, काम बंद हो रहा है, उस जगह से ये हंड्रेड टाइम्स बेटर है। प्योर एनवायरनमेंट है, ग्रीनरी है, जो हमें चाहिए ऑक्सीजन, वो ऑक्सीजन लेवल यहाँ पे आपको महसूस होता होगा यहाँ पे कि यहाँ फ्रेश एयर आ रही है।
जी।
सो एनवायरनमेंट को क्लीन रखना, ग्रीन रखना, वो हम लोग की प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी है यहाँ पे। और सराउंडिंग एरिया भी पूरा ग्रीन है।
बिल्कुल।
तो त्यागी जी, हमने ये बाउंड्री बना रखी है और बाउंड्री के साथ ही हमने पाथवे बनाया है जो हम लोग के भी यूज़ होता है और जैसे विजिटर आते हैं उनके लिए भी वो यहाँ से पूरा मुआयना कर सकते हैं।
जी।
सब कुछ चीज़ यहाँ से क्लियरली विजिबल है।
अभी जैसे हम देख रहे हैं टमाटर हैं, उधर क्या है, चुकंदर है, गाजर है, मूली है, उधर क्या है, लहसुन, धनिया, ब्रोकली, बहुत सारी चीज़।
हाँ जी, हाँ जी, या करेक्ट करेक्ट, ब्रोकली है उधर, करेक्ट
लेकिन ये समझ में नहीं आया कि सब्जी के बीच में ये गेंदा गेंदा क्यों लगा हुआ है?
करेक्ट करेक्ट। एक्चुअल में क्या है, इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें ताइवान पिंक अमरूद लगा हुआ है और हमने अमरूद के बीच में गेंदा लगाया है।
अच्छा जी।
तो गेंदे के दो फ़ायदे हैं। एक तो अमरूद में जो बहुत कॉमन प्रॉब्लम आती है, नीमाटोड की आती है, जो जड़ों में गांठें हो जाती हैं, पेड़ ख़त्म हो जाता है, तो उसमें बहुत फ़ायदेमंद है गेंदा।
जी। जी। अच्छा अच्छा।
और दूसरा इसका फ़ायदा है कि जो इंसेक्ट्स हैं वो इस कलर की वजह से अट्रैक्ट होते हैं और गेंदे पे बैठते हैं, वो फसल को नुकसान नहीं करेंगे आपके, बिल्कुल नहीं करेंगे।
हम्म। फसल को नुकसान नहीं पड़ रहा है। हाँ, क्योंकि भाई ऑर्गेनिक है, हम पेस्टिसाइड तो लगा नहीं सकते, इसलिए उनकी रोकथाम कुछ ना कुछ अलग ही करनी होगी।
हाँ, लगा नहीं सकते, करेक्ट। तो इसलिए ये गेंदा हमने लगाया हुआ है। तो इसमें पूरा ताइवान पिंक है और हिसार सफ़ेदा लगा हुआ है। उधर पपाया है रेड लेडी सात सौ छियासी ताइवान, और ये हाँ उधर ब्रिंजल है गोल भरते वाला, और ये सारी आम की वैरायटी इधर हमने लगा दी है।
जी। उधर देख रहे हैं बैंगन भी है। अच्छा। पूरी आम की रोस लगी हुई है ये।
हाँ जी, हाँ जी, करेक्ट करेक्ट। ये लखनऊ से हम लोग लेके आए थे अब्दुल्ला नर्सरी, जो कि पद्मश्री मिला हुआ है उनको, तो उनकी वैरायटी डेवलप की हुई है।
हम्म हम्म।
अंबिका है, आम्रपाली है, मल्लिका है, और कुछ मैं सी I S Lucknow से लाया था सेंट्रल इंस्टीट्यूट से, तो वो वैरायटी है ये।
जी। अच्छा अच्छा। तो सर जैसे कि यहाँ पे आप सब्जी जो उगा रहे हैं और ये ग्रो कर रहे हैं, सारी सब्जियां हैं, बहुत ही अच्छी फ्रेशनेस है, सभी कुछ बढ़िया, तो ये आप सप्लाई कैसे करते हैं, कहाँ भेजते हैं इन्हें?
हाँ जी, करेक्ट। सर इसमें मैं आपको बताऊं कि मुझे कोई मार्केटिंग करने की ज़रूरत नहीं है।
जी।
एनसीआर वाले लोग खुद यहाँ पे ऑर्डर दे देते हैं और या तो खुद लेके चले जाते हैं, विजिट भी कर लेते हैं, उनको अच्छा लगता है फैमिली के साथ, और या फिर मैं जाता हूँ शाम को तो वहाँ से भी वो लोग डिलीवरी ले लेते हैं।
जी। अच्छा, वो कहते हैं कि भाई हमें सब्जी ऐसे ये भी बहुत अच्छा।
हमें चाहिए जी, बिल्कुल फ्रेश है, ऑर्गेनिक है, और जितना ऑर्गेनिक होगा इतनी ग्रीनरी इसके ऊपर आएगी, नेचुरल रहेगा।
हम्म। बहुत अच्छे।
और लोग यहीं से तोड़ के लेके जाते हैं बैंगन, और फ्रेश बैंगन मैं आपको दिखाता हूँ। और यहाँ से काफ़ी कुछ जो है प्रोडक्ट जाता रहता है मार्केट में। अगर आप देखें ये इतने सब लगे हुए हैं, ये नया फ्लावरिंग आ रही है और ये आपके पास लगा हुआ है, ये देखिए।
हम्म, ये रहा है, बहुत ही बढ़िया।
सो बिल्कुल फ्रेश। सो त्यागी जैसा आप देख रहे हैं कि देखिए हमने यहाँ पे मल्टी क्रॉप्स लगाई हुई है।
जी।
उधर लौकी लगी हुई है, नींबू है, अमरूद है, और फिर नीचे हमने जो लो हाइट वाली है मटर लगा रखी है, जैसे नंबर वन मटर, और उसके बाद अनार है, पीछे आड़ू अगर आप देखें तो आड़ू लगा हुआ है, और इधर अमरूद की पाँच छः वैरायटी लगी हुई सी I S Lucknow से लाके।
जी। हम्म, आड़ू के पौधे हैं, बिल्कुल। अच्छा, एक चीज़ बताओ, जब मैं जो देख रहा हूँ वो मुझे दिखाई दे रहा है कि अमरूद बहुत ज़्यादा है आपके फार्म पे, सबसे ज़्यादा अमरूद पे ज़्यादा जोर दिया गया है, उसका क्या कारण है?
हाँ जी, हाँ जी, करेक्ट करेक्ट। सर इसमें दो तीन चीज़ें थी, अगर आप देखें तो अमरूद क्या है, बहुत जल्दी आपको रिटर्न देना शुरू करता है।
अच्छा।
जैसे आम में मिक्स मिनिमम तीन साल चार साल आपको वेट करना पड़ता है, अमरूद आपका छः महीने से ही हार्वेस्टिंग शुरू हो जाती है।
जी। हम्म।
अगर ताइवान पिंक लें तो छः महीने में आपको फ्रूटिंग देना शुरू कर देगा और सारे अमरूद आपको डेढ़ दो साल के अंदर फ्रूटिंग शुरू कर देंगे।
बहुत अच्छा।
तो अगर आप यहाँ देखें तो यहाँ पाँच छः वैरायटी लगी हुई हैं, इसमें श्वेता है, धवल है, लालिमा है, इलाहाबादी सफ़ेदा है, ललित है, एल फोर्टी नाइन है,
अच्छा। हम्म हम्म। हाँ, अभी आप देख रहे हैं तो मतलब अमरूद आया हुआ है सब पे, आपने जो है इन्हें कवर किया हुआ है थैलियों से।
ये सब फ्रूटिंग है। हाँ जी, ये डेढ़ साल का बाग है त्यागी जी, और इसकी हमने दो प्रूनिंग कर दी है।
अच्छा। अच्छा, ये जो हम थैली में जो पैक करते हैं अमरूद को, इसके क्या फ़ायदे हैं?
हाँ जी, दो तीन चीज़ें हैं इसके लिए मैं आपको बताऊं। आ, पहली चीज़ तो इस पर कीट नहीं आते, पेस्ट नहीं लगता कोई भी।
अच्छा।
दूसरा, इसका जो कलर है यूनिफॉर्म आएगा आपका, यूनिफॉर्म कलर होगा, कहीं ग्रीन कहीं येलो ऐसा नहीं होगा।
हाँ, कि जैसे सूरज की साइड में आ गया तो वहाँ थोड़ा येलो सा हो गया और दूसरी साइड में ग्रीन हो गया।
हाँ हाँ, करेक्ट करेक्ट। और हाइजीनिक तो है ही है।
बिल्कुल।
तो ये दो तीन इसके बहुत बड़े फ़ायदे हैं। जैसे पिंक ताइवान में इसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन बाकी अमरूद में इसकी ज़रूरत पड़ेगी
अच्छा। अच्छा, और में लगाना पड़ेगा।
और में लगाना पड़ेगा।
अच्छा, ये जो प्रचलन चला है हाई डेंसिटी, इसे आप कहाँ तक और अच्छा मानते हैं?
हाँ जी,
पहले बाग थे पुराने, जैसे आपके दादाजी ने आम का बाग लगाया हुआ है, तीस तीस फीट पे लगे हुए हैं, अब ये पौधे बहुत पास पास हैं, तो ये ये जो टेक्नोलॉजी है कितनी कामयाब है?
हम्म, करेक्ट, तीस तीस फीट पे लगे हुए थे। देखिए, दो तीन चीज़ें मैं इसमें कहूँगा जितना मेरा अनुभव हुआ है। हाई डेंसिटी में फ़ायदा ये है कि एक तो आपका रख रखाव बहुत इजी होता है, छः फीट से ऊपर आपको प्लांट नहीं ले जाना होता।
जी।
दूसरा, कम जगह में ज़्यादा प्लांट लगते हैं तो प्रोडक्शन आपका बहुत ज़्यादा होता है, तो हैंडलिंग बहुत ईजी है, प्रोडक्शन ज़्यादा है और अच्छा भी लगता है, और उतने ही आपका जो है इंसेक्ट्स कम आते हैं,
जी। दूसरा क्या है कि वो जो बीच में जो जगह है हम उसे भी यूज कर रहे हैं, और नहीं तो वो बड़े पेड़ हो गए और उन्होंने पूरा कुछ होता नहीं।
उसको आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं, फिर उसमें कुछ होगा नहीं। लेकिन इसमें आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं, लाइक यह मटर लगी है, उधर टमाटर लगे हुए हैं, तो इसका बहुत बड़ा फ़ायदा है। और दूसरा भी जो ब्रीड आ रही हैं वो हाई डेंसिटी के हिसाब से आ रही हैं।
तो सर सब कुछ देखने के बाद एकदम मन प्रसन्न हो गया। नहीं लगता कि हम बिल्कुल एनसीआर में बैठे हुए हैं, ऐसी जगह आपने संजो के संवार के रखी हुई है।
करेक्ट।
अब बात आती है कि अगर ये वीडियो देखने के बाद में कोई यहाँ आना चाहे, यहाँ एंजॉय करना चाहे, विजिट करना चाहे, तो उसके लिए आपने क्या रखा हुआ है? क्या स्टे का भी आपने प्रोग्राम बनाया हुआ है?
त्यागी जी, इसमें हमारे पास दो ऑप्शन हम लेके चल रहे हैं।
जी।
एक तो अगर कोई फैमिली स्टे करना चाहती है तो हमारे पास छः कॉटेज हैं यहाँ पे, तो एट ए टाइम छः फैमिली यहाँ पे स्टे कर सकती हैं।
जी।
और अगर किटी पार्टी है या छोटे फंक्शंस हैं, डे टाइम के प्रोग्राम है, कॉर्पोरेट है, डे टाइम का है, तो उसका कॉल करके हम लोग चार्जेस बता देते हैं।
हाँ, या कोई कॉरपोरेट,
तो वो डिपेंड करता है कितने पैक्स हैं।
अच्छा, हाँ, वो ज़्यादा हैं तो थोड़ा वो है।
हाँ, लोग ज़्यादा हैं कम है, तो उस बेसिस पे, करेक्ट। और अगर हम स्टे की बात करें तो हमारा जो यहाँ पे चार्जेज है फाइव थाउजेंड चार्जेज है। उसमें हम आपका वेलकम टी या कोल्ड ड्रिंक जो भी है, डिनर और ब्रेकफास्ट और बेड टी, वो पूरा अरेंजमेंट हम लोग यहाँ पे देते हैं।
अच्छा,
खाने में भी अगर आप बात करें तो हमारा ब्रेकफास्ट में ट्रेडिशनल खाना रहता है, पूड़ी सब्जी छोले, बाकी डिमांड के ऊपर है, जलेबी तो डिमांड के ऊपर है, दही रायता, हाँ करेक्ट।
हाँ, जो भी कोई लेना चाहे, जैसा जिसका वो। हम्म।
और सबसे बड़ा फ़ायदा है कि यहाँ पे हमको फ्रेश मट्ठा मिलता है गांव से, वो घर से आ जाता है, तो वो मट्ठा भी हम लोग छाछ भी लोगों को देते हैं।
हाँ, लोग ज़्यादातर यही चाहते हैं, गुड़, मक्खन, साग, मक्की की रोटी।
और नेचुरल चीज़, गुड़ मक्खन, तो वो हमारे पास बहुत है यहाँ पे। और लोगों की डिमांड अगर रहती है तो जैसा आप कह रहे हैं मक्का की रोटी है तो वो भी बन जाती है।
जी।
और डिनर में हमारे पास काफ़ी वेजिटेरियन वैरायटी है और मैक्सिमम कोशिश रहती है कि हम फ्रेश फार्म जो भी वेजिटेबल हमारी ग्रो हो रही हैं वही हम यहाँ पे यूज़ करें।
जी।
तो उसमें जो भी आप सोच सकते हैं वो चीज़ें इसमें, दाल मखनी हो गई, दाल तुअर हो गई, वो सब चीज़ें, सब्जियाँ हैं, मिक्स वेज है, पनीर हमारा बहुत अच्छा है यहाँ का, तो पनीर हमारे रिलेटिव हैं वही बनाते हैं, प्योर पनीर हमारे लिए वो दे के लाते हैं, बिल्कुल सॉफ्ट चीज़।
जी।
तो उस टाइप की चीज़ें वेजिटेरियन में आप जो भी कहेंगे वो अवेलेबल हो जाता है, पार्टी के ऊपर है, डिपेंड करता है।
जी। आपने अपना फार्म विजिट कराया और ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से और करीब से दिखाई और बताई, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू सर, आपको और आपकी टीम को भी त्यागी जी। और मैं चाहूँगा कि रवि जोन ऐसे ही ग्रो करता रहे और हम लोग के लिए ज्ञानवर्धक चीज़ें देता रहे।
Thank you ji, thank you, thank you ji, thank you, thank you.
Thank you sir.
तो साथियों, ये मेरी छोटी सी कोशिश, ये वीडियो आपने देखी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं Ravi Tyagi, Ravizone farming leader से।